स्टूडेंट्स, मैं विजेता यादव क्लास फिफ्थ के लिए लेके आई हूँ chapter number three we are a bit different, मतलब हम थोड़े अलग हैं। If you are blindfolded and are asked to read your book, देखिए बच्चों, अगर आपसे कोई कह दे कि आप अपनी आँखें फोल्ड कर लीजिए या मतलब आँखें बंद कर लीजिए और फिर आपसे कोई कहे कि बुक पढ़ के दिखाइए, तो आप क्या पढ़ सकते हैं? Can you do this? No. Your answer will be no. आपका आंसर भी क्या होगा बच्चों मेरी तरह? No. But there are many such people in the world who are unable to see but they get education. देखिए बच्चों, दुनिया में बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि देख नहीं सकते बट फिर भी उन्होंने अपनी एजुकेशन को कंप्लीट किया। ऐसे ही लोगों में बच्चों एक बहुत बड़ा नाम आता है हेलन केलर, है ना? आपने भी शायद हो सकता है सुना होगा उनके बारे में। Helen Keller also could not see, वो देख नहीं सकती थी, but she is renowned as an author, but उसके बावजूद भी आज वो एक ऑथर के नाम से जानी जाती है। वो एक राइटर है बच्चों और बहुत सुप्रसिद्ध है वो। डिस्कस एंड टेल, अब देखिए बच्चों ये इसमें आपको बता रहा है कि आप इसके बारे में डिस्कस करें और बताएँ। Those people who are unable to see, how would they have read books? जो लोग देख नहीं सकते वो बुक्स को कैसे पढ़ते होंगे? डू दिस ऑल्सो, देखिए आप ये भी करके देखिए। In a thick cloth bag, देखिए बच्चों अब ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल आपको दे रहा है। इसमें एक आपको कह रहा है कि एक थोड़ा थिक यानी थोड़ा मोटा बैग आप ले लीजिए, थोड़ा बड़ा बैग आप ले लीजिए। Put the some similar items as different pens, pencils, sketch pens, E T C. उसमें आप क्या करेंगे, कुछ थिंग्स रखेंगे, जैसे पेन रख दिया, पेंसिल रख दी, स्केच पेन्स रख दिए आदि। Ask one to your friend to put his hand in the bag and identify an item with eyes closed. देखिए अब ये क्या कह रहा है कि आपने उसमें कुछ सामान रख दिया, ठीक है। अब आप अपने फ्रेंड को कहेंगे कि आप अपने आईज क्लोज करके उसमें बैग में हैंड डालिए और सारे थिंग्स को one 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 by one आप टच कीजिए उनको और उनको आप रिकॉग्नाइज करने की कोशिश कीजिए, पहचानने की कोशिश कीजिए। One by one you all try to identify each item. एक के बाद एक आप लोग जो क्या है उन आइटम्स को पहचानने की कोशिश कीजिए। How did you all identify those items? आपने सारे आइटम्स को कैसे पहचाना? देखिए बच्चों, अगर आप उस बैग में मान लीजिए एक बैग लिया आपने, उसमें बहुत सारे थिंग्स आपने रख दिए और आप वन बाय वन करके एक एक को टच करके देखेंगे तो क्या आप उनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं? ऑफ कोर्स कर सकते हैं, बिकॉज हम उनको उनकी शेप के अकॉर्डिंग पहचान जाएँगे। ये पेन है, ये पेंसिल है, ये नोटबुक है, ये बुक है, है ना। या और भी आप कोई भी चीज़ रख सकते हैं उसमें। आप मान लीजिए आपने मार्कर रखा, आप उसकी शेप को देख के बता सकते हैं, आप विदाउट आइज ओपन किए आप पहचान जाएँगे कि ये मार्कर है, ये पेंसिल है, ये इरेजर है। बिकॉज ऑफ हम पहचानते हैं कि उनकी शेप कैसी होती है, इसलिए हम बाय टचिंग हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि क्या चीज़ है, है ना। अब ये कह रहा है you might have identify the items by touching them. ये भी यही बात कह रहा है देखो बच्चों कि आप उनको टच करके बता सकते हैं कि ये कौन सी थिंग है। Those of our companions who are unable to see, देखिए जो हमारे जितने भी कंपेनियंस होते हैं जो कि देख नहीं सकते, identify alphabets by touching them with the help of a particular system. वे लोग क्या करते हैं बच्चों कि इन अल्फाबेट्स को कैसे पहचानते हैं बच्चों, वो टचिंग के द्वारा, और वो सारे अल्फाबेट्स को रिकॉग्नाइज करते हैं। This system is called Braille system और ब्रेल लैंग्वेज। इस सिस्टम को क्या कहा जाता है बच्चों, ब्रेल सिस्टम या ब्रेल लैंग्वेज। अब हम इसके बारे में और अच्छे से समझेंगे बच्चों। I hope आपको एक एक चीज़ क्लियर होती चली जाएगी। देखिए बच्चों, ये आपको बहुत इंटरेस्टिंग सा फैक्ट बता रहा है। Helen Adams Keller was an American author. Helen Adams Keller जो थी बच्चों, वो एक अमेरिकन ऑथर थी, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट एंड लेक्चरर। वो एक पॉलिटिकल एक्टिविटीज भी थी, मतलब राजनीति में भी वो सक्रिय थी और एक लेक्चरर भी थी। She was the first deaf blind personal to person to earn a bachelor of arts degree. वो उस समय फर्स्ट ऐसी deaf और ब्लाइंड, डीफ और ब्लाइंड का मतलब होता है बच्चों जो कि गूँगा भी होता है और अंधा भी होता है। वो एक ऐसी इंसान थी जो पैदा हुई थी ना उस समय से वो डीफ भी थी और ब्लाइंड भी थी, बट फिर भी इतना कुछ होने के बावजूद भी उन्होंने जो है बीए की डिग्री हासिल की थी। Come let's know about Braille script. अब देखिए बच्चों, हम ब्रेल स्क्रिप्ट के बारे में जानेंगे। आपको बच्चों यहाँ ब्रेल, ब्रेल लैंग्वेज लिखा हुआ देखिए पिक्चर में दिख रहा होगा आपको ब्रेल लैंग्वेज सिस्टम। इस पिक्चर में आप ध्यान से देखेंगे कुछ इन अल्फ़ाबेट्स के नीचे डॉट्स लगे हुए हैं, है ना। तो बच्चों जब ये ब्रेल स्क्रिप्ट जब इनको सिखाई जाती है, इसमें क्या होता है बच्चों, ये थोड़ी सी उभरी हुई होती है, है ना। तो जब ये उभरी हुई होती है तो बच्चों इनको ये टच करिए, जो भी ब्लाइंड, ब्लाइंड लोग होते हैं ना, ये इसको टच करके आइडेंटिफाई कर लेते हैं। देखिए हम इसके बारे में आगे पढ़ते हैं। In Braille system there are raised dot for every alphabet point. देखिए बच्चों, ब्रेल सिस्टम में क्या होता है कि जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं ना, रेज्ड मतलब ये उभरे हुए होते हैं थोड़े अक्षर, थोड़े मोटे। जब आप इनको टच करेंगे ना तो आपको ये फील होंगे कि हाँ कुछ है यहाँ पे। See them in the above picture, इनको आप ऊपर की पिक्चर में देख सकते हैं। In this system symbols of all the alphabets are prepared by six raised dots. इस सिस्टम में जो है बच्चों ये अल्फ़ाबेट्स जो है इनको बहुत अच्छे से सिक्स रेज्ड डॉट्स के अकॉर्डिंग जो है इनको तैयार किया गया है। एक cardboard is placed on a wooden slate, जो कि एक कार्डबोर्ड इसके लिए लिया जाता है बच्चों, वुडन स्लेट जो ली जाती है इसके लिए, और इससे इसको बनाया जाता है। ऑन it a specially design, और इसकी स्पेशल डिज़ाइन तैयार की जाती है।
Scale on which a group of six dots is given in a sequence. इसमें क्या होता है बच्चों, ये जो स्लेट होती है, वुडन स्लेट होती है, इसके ऊपर इसकी डिज़ाइन तैयार की होती है, सिक्स डॉटेड से मिलके जो बनी हुई होती है। Whichever alphabet is to be written on the paper cardboard accordingly that dot is pierced with a pointed pen like device. इसके साथ में बच्चों एक पॉइंटेड पेन भी होता है जो कि एक डिवाइस होती है, है ना, और इसी के अकॉर्डिंग वो काम करता है। For example if English alphabet A is to be written, अगर ए लिखा गया है, इंग्लिश अल्फ़ाबेट ए लिखा गया है, डॉट वन इज पियर्स्ड, इसके लिए डॉट वन वो इंडिकेट कर देगा। This pointed pen device is called stylus. और ये पॉइंटेड पेन इसको क्या कहा जाता है बच्चों, स्टाइलस। और ये जो स्टाइलस होता है बच्चों, ये क्या करता है, पेपर को बेच देता है, वो उस तरह की उस पर डिज़ाइन उकेर देता है एक तरह से, ताकि वो उसको आइडेंटिफाई करने में ईजी होता है। After piercing the dot on the paper it is reversed. जब ये पेपर पे पियर्स कर दिया जाता है इस डॉट्स को, इसके बाद इसको ये रिवर्स करता है on the opposite side of the paper. मतलब जब आप पेपर को पलटोगे तो आप देखोगे raised dots can be felt when touched. जब आप पेपर को पलट के टच करके देखेंगे उसको बच्चों, तो आपको वहाँ पे पेपर पे कुछ उभरा हुआ सा फील होगा, तो उससे आप टच करके पता कर सकते हो कि ये डॉट्स कौन-कौन से डॉट्स इस पे बने हुए हैं, किस शेप के बने हुए हैं और कितने डॉट्स बने हुए हैं। By touching these raised dots contents are identify, और इन डॉट्स को आप टच करके आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। देखिए बच्चों, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा फैक्ट इसमें बता रहा है आपको। Below India is written in Braille language. देखिए नीचे आप देखिए, इंडिया जो है ब्रेल लैंग्वेज में लिखा हुआ है। You also write name your, you also write your name in Braille language with the help of Braille language chart. देखिए ये इसमें चार्ट दिया हुआ है बच्चों, और ये कह रहा है कि इसमें इस लैंग्वेज में जो है आप अपना नेम भी लिख सकते हैं। कैसे, अब देखिए आप इसमें पिक्चर में देखेंगे आई, आई किस तरह से लिखा हुआ है, ये टू डॉट्स बने हुए हैं, एन किस तरह से लिखा हुआ है, डी किस तरह से लिखा हुआ है, आई और ए, ये भी सब बता रखा है इसने कि ये किस तरह से लिखे जाते हैं। तो इस तरह से आप भी अपने अल्फ़ाबेट्स जो है निकाल के नेम के, और आप अपना नेम भी ब्रेल लैंग्वेज में लिख सकते हैं। अब देखिए ये कह रहा है the story of Braille language. देखिए बच्चों अब ये बता रहा है कि ये ब्रेल लैंग्वेज आई कहाँ से, किसने इसका आविष्कार किया। तो इसके लिए पीछे भी एक छोटी सी इंटरेस्टिंग कहानी है बच्चों, और आई होप आपको अच्छा लगेगा सुन के।
Louis Braille lived in France. देखिए लुइस ब्रेल जो है एक व्यक्ति थे जो कि फ्रांस में रहते थे। वंस ड्यूरिंग his childhood, बचपन में एक बार की बात है, when Louis Braille was playing in his father's workshop, जब लुइस ब्रेल जो है अपने फादर के वर्कशॉप में खेल रहे थे, his eyes got hurt, उनकी आईज जो थी वो इंजोर हो गई। He lost his eyesight, अब उनकी आँखें चली गई। Louis Braille was a brilliant student, और जो लुइस ब्रेल थे वो बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट थे बच्चों। He was being taught differently, अब उन्होंने कुछ अलग तरीके से पढ़ाई चालू की। It was very difficult to study those text books because it was more time consuming during that period. अब देखिए उस समय अब उनके लिए उन टेक्स्ट बुक से पढ़ना बहुत ही मुश्किल हो गया था, क्योंकि उनको फिर बहुत ज़्यादा टाइम उसमें लग जाया करता था, है ना। टॉकिंग करके वो किसी से सुन के इस तरह से पढ़ाई करते थे, तो वो उनको बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज उसमें फील हो रही थी। An army captain visited Louis Braille school. अब एक बार की बात है कि उनकी स्कूल में जो है एक आर्मी कैप्टन ने विजिट किया। And he showed the students and the teachers the language based on twelve dots, twelve points invented by himself. अब देखिए उनकी स्कूल में कौन आए, एक आर्मी कैप्टन आए। अब वो क्या लेके आए थे अपने साथ में, एक ट्वेल्व पॉइंट्स डॉट का कुछ इन्वेंशन अपने साथ में वो लेके आए थे, जो कि उनका खुद का इन्वेंशन किया हुआ था। Louis Braille was very much impressed by the language. अब लुइस ब्रेल जो थे वो उनकी लैंग्वेज से बहुत ही इम्प्रेस हुए। Louis Braille with his efforts modified this twelve pointed language into six point language. अब देखिए लुइस ब्रेल ने क्या किया, जो उनकी जो ट्वेल्व पॉइंट्स डॉटेड वाली जो लैंग्वेज थी उन्होंने उसको अपने एफर्ट्स डाल के सिक्स पॉइंट्स लैंग्वेज में कन्वर्ट कर दिया। Hence the language developed by him was named Braille language. इसलिए अब जो ये लैंग्वेज जो मॉडिफाई की थी उन्होंने बच्चों, तो ये इस प्रकार ये लैंग्वेज अब किस नाम से जाने लग, जाने लगी, ब्रेल लैंग्वेज के नाम से जानी जाने लगी। डू you know, ये कह रहा है बच्चों कि क्या आप जानते हैं Louis Braille tactical language is used across the world today. आज जो है पूरे विश्व में लुइस ब्रेल के द्वारा जो लैंग्वेज बनाई गई है बच्चों, इसको पूरे विश्व में यूज़ की जाती है। The army captain who inspired him was Charles Barbier. और जो आर्मी कैप्टन जिनसे ये इंस्पायर्ड थे उनका नाम क्या था बच्चों, Charles Barbier. You have learn that how the people who can see can not see can also study. अब आपको पता चल चुका होगा बच्चों कि जो बच्चे या जो भी लोग देख नहीं सकते वे भी पढ़ाई कर सकते हैं। You might have seen such people also who are dumb and deaf.
आपने देखा होगा कि जो बहरे या गूँगे लोग हैं, these people communicate with the help of sign language. आपने देखा होगा बच्चों, टेलीविज़न पे भी कई बार देखा होगा कि वो अपनी हैंड से जो है कुछ साइन इंडिकेट्स करते हैं, है ना, बोलते नहीं है बट वो अपने हाथ से जो है कुछ इशारेबाजी करते हैं। तो जो लोग बोल नहीं सकते और देख नहीं सकते वो लोग भी आपस में कम्युनिकेट करते हैं। Let's see how does sign language works. अब देखिए हम देखेंगे कि साइन लैंग्वेज किस तरह से काम करती है। अभी हमने ब्रेल लैंग्वेज के बारे में पढ़ा बच्चों, और अब हम देखेंगे साइन लैंग्वेज क्या होती है। What did you understand? आपने क्या समझा? Divide the class into two groups. देखिए कह रहा है कि क्लास को जो है दो ग्रुप्स में डिवाइड कर दें। One students from a group has to give instruction silently with his hands only as stand up, come here, open the book E T C. देखिए कि आप क्या करेंगे, क्लास को जो है दो ग्रुप में डिवाइड कर दीजिए और उनमें से क्या है कि एक ग्रुप जो है साइलेंटली जो है इंस्ट्रक्शन देगा। अब उनमें से एक ग्रुप तो क्या है साइलेंटली जो है अपने हैंड्स से कुछ इंस्ट्रक्शंस देगा, है ना, और जो जैसे मान लीजिए ओपन द बुक इस तरह के इंस्ट्रक्शन देगा। The students of the other group will act according to the instructions given through signs. और जो दूसरी ग्रुप के जो मेंबर्स है, स्टूडेंट्स हैं, वो उसके इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग एक्ट करेंगे। The way you could understand the instructions through sign languages. देखिए साइन साइन लैंग्वेज के द्वारा जो है आप उनके इंस्ट्रक्शंस को समझ सकते हैं। The same way sign language is used for mute deaf people. जो साइन लैंग्वेज होती है बच्चों, वो जो बहरे और गूँगे लोग होते हैं ना, उनके द्वारा यूज की जाती है। Below are given the pictures of sign language. अब देखिए बच्चों, ये एक पिक्चर दी हुई है साइन लैंग्वेज की। इसमें आप देखिए A B C D E F G, ये सारे इंस्ट्रक्शन इनमें दिए हुए हैं कि ए को किस तरह से इंडिकेट किया जाता है, बी को किस तरह से इंडिकेट किया, सी किस तरह से बनाया जाता है हैंड से। ये सारे साइंस इन्होंने इंडिकेट किए हुए हैं। तो आप इनको देख के पहचान सकते हैं, रिकॉग्नाइज कर सकते हैं कि ए बी सी किस तरह से बनाए जाएँगे। Below are given the pictures of sign language. See these pictures and in the class you try to make your classmates understand your points without speaking. Yes बच्चों, आप रियल में इसको एक गेम की तरह भी आप खेल सकते हैं। इन साइंस को आप भी, ये जो साइन दिए हुए हैं बच्चों, इनको आप भी पहचानिए, है ना, और आप इसके थ्रू क्लास में गेम भी खेल सकते हैं। आप कुछ साइन इस तरह के इंडिकेट करेंगे आप, और आपके जो फ्रेंड्स होंगे वो आपको बताएँगे कि आप क्या इंडिकेट करना चाह रहे हो, क्या बताना चाह रहे हो। तो ये एक आप इसको एक गेम की तरह भी खेल सकते हैं।
देखिए बच्चों, अब ये कह रहा है फाइंड आउट राइट डाउन, खुद ही सोचो और फिर बताओ। If differently abled children around you don't come for study, देखिए अगर आपके आसपास में कोई इस तरह का जो मान लीजिए कोई गूँगा या बहरा कोई बच्चा है और वो स्कूल नहीं आ पा रहा है, how will you help them, आप उनको किस तरह से हेल्प करेंगे। On the map of India, अब देखिए अब ये एक एक्सपेरिमेंट करने के लिए कह रहा है बच्चों आपको कि आप क्या करेंगे, जैसे इंडिया का मैप लिया आपने, paste a thick thread on boundaries of any four states. अब आप क्या करेंगे, उनमें से कोई भी फोर स्टेट्स चूज कर लीजिए और उन पर थोड़ा सा मोटा जो थ्रेड लिया ना आपने, उसको आप पेस्ट कर देंगे, चिपका देंगे। Close your eyes and move your fingers along the thread and try try to identify different states such as Rajasthan, Gujarat, Jammu and Kashmir, Kerala, etc. मतलब आपने मान लीजिए फोर स्टेट्स पे वो थ्रेड पेस्ट कर दिया। अब आप क्या करेंगे, अपनी आईज क्लोज करेंगे और उस थ्रेड को टच करके रिकॉग्नाइज करने की कोशिश करेंगे, आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे कि ये कौन सा स्टेट का मैप है, ये जो थ्रेड को आप टच कर रहे हो वो कौन सा स्टेट है, वो जैसे राजस्थान, गुजरात, जम्मू कश्मीर, केरला, कुछ भी आप उसको ट्रेस करेंगे। Talk to these people and find out how did they face challenges and become successful. देखिए अब आप क्या है कि कुछ जो फिजिकल चैलेंजेस जो लोग हैं इस तरह के, उनसे भी आप बात करके देख सकते हैं कि वो किस तरह से किसी को पहचानने में सक्सेस होते हैं। अब है सेरिब्रल पल्सी। देखिए सेरिब्रल पल्सी के बारे में बता रहा है बच्चों आपको ये। बच्चों सेरिब्रल पल्सी क्या है? Yes, cerebral palsy, have you heard this name? क्या आपने पहले कभी ये नाम सुना है? This is a kind of disease, ये भी एक प्रकार की बीमारी है। Hands, legs and all other organs of the patients of cerebral palsy are normal. इसमें क्या होता है बच्चों कि इस बीमारी में ऐसा होता है कि दिखने में व्यक्ति बिल्कुल नॉर्मल लगता है, उसके हाथ पैर, पूरी बॉडी जो है बिल्कुल नॉर्मल लगती है, but they don't function properly, लेकिन वे उनकी जो बॉडी होती है वो पूरी तरह से प्रॉपरली काम नहीं कर रही होती है। The cause of this disease is that the brain of the patient suffering from it has no control upon his organ. इस बीमारी में क्या होता है बच्चों की जो माइंड होता है, आपका जो ब्रेन होता है, वो आपकी बॉडी को कंट्रोल करने में असमर्थ होता है, वो आपकी बॉडी को कंट्रोल नहीं कर पाता। यही वजह होती है कि दिखने में एक व्यक्ति बिल्कुल नॉर्मल सा लगता है, उसके हाथ पैर नॉर्मल होते हैं, बट जो उसका ब्रेन का जो कंट्रोल होता है ना उसके हाथ पैरों पे या उसकी बॉडी के अदर पार्ट्स पे नहीं हो पाता। इसीलिए ऐसे बीमारी में क्या होता है कि वो अपने हैंड को अगर मूव भी करना चाहेगा ना बच्चों, तो वो मूवमेंट नहीं हो पाता है।
For example he can't pick up the book kept in front of him. For example मान लीजिए अगर किसी को ये बीमारी है, सेरिब्रल पल्सी नाम की बीमारी है अगर उसको, और उसके पास में आसपास में कोई बुक भी पड़ी है ना बिल्कुल, और वो उठाना चाहेगा तो भी उसको उठा नहीं पाएगा। वो कोशिश करेगा अपने हैंड्स को मूव करने की बच्चों, फिर भी वो अपने हैंड्स को मूव नहीं कर पाएगा। This disease needs a particular type of physical exercise. इस तरह की बीमारी अगर बच्चों किसी को है तो उसको प्रॉपर एक फिजिकल एक्सरसाइज करने की ज़रूरत होती है। Physical exercise gradually enable the brain to control other organs. अगर वो प्रॉपर फिजिकल एक्सरसाइज करेगा बच्चों तो हो सकता है उसका ब्रेन जो है वापस से अपने ओन ऑर्गन्स को कंट्रोल में लेने की कोशिश करे। The same way there is a different physical exercise for practice of speaking and writing too. इसी तरह से बच्चों एक फिजिकल एक्सरसाइज की ज़रूरत पड़ती है इस तरह के बोलने के लिए या लिखने के लिए। It makes the person normal gradually, though he can't work at normal speed like us, but still he improves to a great extent. देखिए अगर कोई व्यक्ति कंटिन्यू अगर प्रैक्टिस करेगा बच्चों इस चीज़ की, तो वो भले ही अपनी जैसे परफेक्टली नॉर्मली ना लिख पाए ना बोल पाए, बट फिर भी काफ़ी अच्छा उसको काफ़ी हद तक उसको इस चीज़ में सक्सेस मिलती है और वो अपनी लाइफ को काफ़ी अच्छे से एंजॉय कर सकता है बच्चों। तो प्रैक्टिस बच्चों, वैसे भी प्रैक्टिस क्या है, हर चीज़ के लिए प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी होती है। अगर आप पर्टिकुलर किसी भी चीज़ की प्रैक्टिस करते हैं बच्चों तो कठिन से कठिन चीज़ को भी आप बहुत ईजी बना सकते हैं। आई होप बच्चों आपने इस चैप्टर को एंजॉय किया होगा, आपको समझ में आया होगा। अगर आपको चैप्टर पसंद आया, मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। ओके बच्चों, बाय, टेक केयर।